मंच पर उपस्थित, जिनके पुस्तक का विमोचन अभी अभी हमने किया, ऐसे एक बहुत ही विजनरी नेता, एक अभ्यासक और हमारे बहुत ही करीबी ऐसे डॉक्टर सतीश चतुर्वेदी जी, हमारी भाभी जी आभाताई चतुर्वेदी, डॉक्टर ढाले जी, डॉक्टर विवेक नानोटी जी, प्रोफेसर हबीब खान जी, डॉक्टर दुष्यंत चतुर्वेदी जी, डॉक्टर अभिजीत जी, यहाँ पर उपस्थित सभी महानुभाव और उपस्थित सभी बहनों और भाइयों, मेरे युवा साथियों, ये बहुत ही सौभाग्य की बात है कि डॉक्टर सतीश चतुर्वेदी जी ने बहुत ही अध्ययन के बाद, संशोधन के बाद जो किताब लिखी ट्रांसफर ऑफ पावर, इस किताब के विमोचन के लिए मुझे निमंत्रित किया और ये सुअवसर मुझे प्रदान किया, इसलिए मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। हम कई वर्षों से साथ में काम करते हैं और मैंने अक्सर ये देखा है कि बाबूजी एक बहुत ही विजनरी इस प्रकार के नेता है। उनके पास विचार भी है, सूझबूझ भी है, आकलन करने की एक अलग शक्ति है और किसी भी चीज को एक अलग पर्सपेक्टिव में देखना ये उनकी हमेशा खासियत रही है। हम लोग कई बार विधानसभा में जब बैठते थे और थोड़ा कामकाज कम होता था तो लॉबी में बैठते थे और हम लोग हमेशा ये कहते हैं कि सभागृह में तो वो अच्छा काम करते ही है, लेकिन बाबूजी लॉबी के बादशाह थे। लॉबी में सारे एमएलएस को जमा करके जब बाबूजी उन पर ज्ञान वर्षा करते थे तो उनको सुनना ये अपने आप में एक ट्रीट थी और हर चीज का एक अलग आकलन, एक अलग पर्सपेक्टिव जब वो सामने रखते थे तो कई बार लोग आश्चर्यचकित भी होते थे कि इसके ये मायने भी हो सकते हैं। और मैं ऐसा मानता हूं कि इसी कारण से उनका जो एक राजनीति में बिरलापन हमको देखने को मिलता है और हम ये कहते हैं कि व्यक्ति हमेशा विद्यार्थी होता है, अपने जीवन में कुछ न कुछ सीखता है। वैसे बाबूजी हमेशा विद्यार्थी रहे, अपने जीवन में छात्र नेता के रूप में, राजनेता के रूप में, मंत्री के रूप में इस सोसाइटी को उन्होंने शुरू किया और इतने स्कूल और कॉलेजेस तैयार किए। तो एक शिक्षाविद के रूप में, अलग-अलग रूप में काम करते हुए उन्होंने कभी भी सीखना नहीं छोड़ा। इसीलिए चाहे वो डॉक्टरेट हो, चाहे डिलीट हो, ये सारी चीजें उन्होंने लगातार अपनी राजनीति के साथ जारी रखी। और जिसका उल्लेख यहां पर हुआ, जिस पर उन्हें डॉक्टरेट मिली, विदर्भ में जो गांधीयन मूवमेंट थी उसका जो उन्होंने अभ्यास किया, 1920 से लेकर 1942 तक का गांधीयन मूवमेंट का जो अभ्यास करके उन्होंने थीसिस तैयार किया, आज बहुत खुशी की बात है, एक पुस्तक के रूप में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी हो, ऑक्सफोर्ड की लाइब्रेरी हो, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की लाइब्रेरी हो, हर जगह डॉक्टर सतीश चतुर्वेदी जी के किताब को स्थान मिला है। इसका ही अर्थ यह है कि किस अनुसंधान के साथ उन्होंने इस किताब को और इस संशोधन को हमारे सामने पेश किया। और उनकी ये इतिहास के प्रति जो एक ललक थी, जो एक प्यास थी, वो समाप्त नहीं हुई, वो और बढ़ी। और उसके चलते ट्रांसफर ऑफ पावर, किस प्रकार से हमें भारतीयों को आजादी मिली, इसकी किताब उन्होंने हमको दी। और ये किताब भी बहुत ही संशोधन के साथ उन्होंने लिखी है। इसमें तो 10 पन्ने केवल संदर्भ के हैं, यानी कोई भी चीज संदर्भ के बिना नहीं लिखी गई है, कोई भी बगैर एविडेंस के नहीं लिखी गई है। 10 पन्नों पर संदर्भ लिखे हुए हैं और जहां-जहां कोई बात आती है तो उस बात को एविडेंस के साथ लिखने का काम उन्होंने किया है। और भारत किस प्रकार का था इस बात को दर्शाते हुए उन्होंने इस किताब में कुछ चार्ट्स हमारे सामने रखे हैं, जिसमें से एक चार्ट ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ऐसा मैं मानता हूं, जिसमें उन्होंने दिखाया है कि जिस समय मराठों का शासन इस देश में था उस समय भारत जीडीपी में दुनिया में नंबर 1 पर था। दुनिया में सबसे ज्यादा जीडीपी भारत का था। और अंग्रेजों ने लूट लूट कर भारत को पांचवें स्थान पर लाया। लेकिन भारत के फंडामेंटल अर्थव्यवस्था के कितने मजबूत होंगे कि 130 साल अंग्रेजों को भारत को लूटना पड़ा, तब जाकर भारत पहले नंबर से पांचवें नंबर पर आया। इसका एक एविडेंशियल इस प्रकार का एक प्रूफ हमारे सामने इस किताब के माध्यम से उन्होंने रखा है। और इसे मजबूत भारत को किस प्रकार से अंग्रेजों ने लूटा, इससे पहले भी आक्रमणकारी हमारे ऊपर आते रहे, उन आक्रमणकारियों में और अंग्रेजों में क्या फर्क था, इसको बहुत अच्छे तरीके से बाबूजी ने इस किताब के माध्यम से हमारे तक पहुंचाया है। और साथ-साथ ये ट्रांसफर ऑफ पावर क्यों हुआ, किस प्रकार से हुआ, विंस्टन चर्चिल की मंशा क्या थी, वो क्या समझते थे, ये सारी चीजों को हमारे सामने रखते हुए उन्होंने जो चैप्टर लिखा है कि जिसमें फॉल ऑफ विंस्टन चर्चिल, यही हमारी आजादी की ओर हमारा बढ़ा हुआ कदम था और एटली के आने के बाद हमें किस प्रकार से आजादी मिली। अगर विंस्टन चर्चिल होते तो ये मानते थे कि भारतीय गवार है, इनको अगर आजादी दे देंगे तो ये अपने देश को नहीं चला सकते। इस प्रकार के विचारों से, और केवल बाबूजी ने बहुत अच्छा वर्णन विंस्टन चर्चिल का किया है कि विंस्टन चर्चिल ये युद्ध के नेता थे, वो शांति के नेता नहीं थे, वो केवल युद्ध करना जानते थे, वो हमेशा अस्वस्थता फैलाना जानते थे, इसीलिए भारत के साथ उनका क्या सुलूक था ये भी बहुत अच्छे तरीके से इस किताब में रखने का प्रयास बाबूजी ने किया है। और किस प्रकार से भारत का विभाजन हुआ, विभाजन की विभीषिका क्या थी, क्या समझकर विभाजन किया गया था और उसका क्या परिणाम हुआ, ये सारी चीजों को हमारे सामने बहुत अच्छे तरीके से इस किताब के माध्यम से लाने का प्रयास उन्होंने किया है। मैं ऐसा मानता हूं तीनों भाषाओं में किताब उपलब्ध है, बहुत ही संग्रहणीय इस प्रकार की ये किताब है। और ये केवल रेफरल इस हिसाब से नहीं, कई बार ये होता है कि इतिहास के अभ्यासक इतिहास लिखते लिखते उसको इतना नीरस कर देते हैं कि वो केवल एक रेफरल बुक होती है, पर ये केवल रेफरल बुक नहीं है। नीरसता के साथ साथ बाबूजी ने इस किताब में जान भी डाली है। इस किताब को पढ़ते समय हमको, हम किसी कथा को पढ़ रहे हैं, एक सिलसिलेवार इस प्रकार की सारी व्यवस्थाएं, इस प्रकार की एक कथा हमारे नजरों के सामने से गुजरती है। मैं ऐसा मानता हूं कि एक अभ्यासक से भी ज्यादा एक लेखक के रूप में आपने इस किताब को जो लिखा है वो बहुत ही सुंदर है और मैं मानता हूं सबने इस किताब को पढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जिनको अपना इतिहास मालूम नहीं होता उनको वर्तमान तो होता है लेकिन उनको भविष्य नहीं होता। इसलिए जिनको भविष्य चाहिए उनको अपना इतिहास भी मालूम होना चाहिए और वो इतिहास हमको इस किताब के माध्यम से देखने को मिलता है। दोस्तों, जिस भारत की बात बाबूजी ने अपने भाषणों में की, ये भारत दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता है। The oldest continuous civilization of the world is India. It's a cradle of the civilizations, ऐसा भारत की सभ्यता के बारे में कहा गया है। और जिन सभ्यताओं को पुरानी सभ्यता मानी जाती है, ऐसी सभ्यताएं, चाहे बेबीलोन की सभ्यता हो, चाहे इजिप्ट की सभ्यता हो, चाहे रोम की सभ्यता हो, ये सारी की सारी सभ्यताएं ये तीन हजार चार हजार साल पुरानी है। लेकिन हमारी सरस्वती संस्कृति जिसको हम कहते हैं, इसकी मिनिमम एज को जब हम आंकते हैं, पहले तो हम कहते थे हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो, यहां पर जो उत्खनन हुआ पांच हजार साल पुराना था, ये तो दुनिया का सबसे पुराना है। लेकिन आज जब हम लोग राखी गढ़ी और बिराना जैसा एक एक्सकेवेशन देखते हैं तो उसमें ध्यान में आता है दस हजार साल पहले भी जिस समय पूरी दुनिया स्टोन एज के को पार कर रही थी और पूरी दुनिया जंगल के राज में रह रही थी, जब दुनिया को सिविलाइजेशन क्या होता है ये नहीं पता था, उस समय दस हजार साल पहले भी बिराना में, राखी गढ़ी में पूर्ण रूप से विकसित शहर हमारे भारतीय संस्कृति ने वहां पर तैयार किए थे, हमारे भारतीय पुरखों ने तैयार किए थे। इसलिए दुनिया को संस्कृति देने वाले, दुनिया को सभ्यता देने वाले हम लोग हैं। ये बात सही है, आठ सौ साल की गुलामी ने हमारे जो हमारे पुरखों ने विरासत हमको दी थी, उस विरासत को हमसे छीनने का प्रयास किया, लेकिन आज फिर एक बार उसी विरासत को वापस लाने का काम हम कर रहे हैं। और बाईस जनवरी को अयोध्या में प्रभु श्री राम जी का मंदिर जो तैयार हुआ, ये केवल प्रभु श्री राम जी का मंदिर नहीं है, तो पांच सौ साल पहले हमारी विरासत से हमको महरूम करने का जो प्रयास हुआ था और प्रभु श्री राम जी जो हमारे आराध्य थे उनके मंदिर को तहस नहस करके हमारी संस्कृति को समाप्त करने का जो प्रयास हुआ था, उस प्रयास को समाप्त करके पांच सौ साल बाद फिर एक बार हमारे सांस्कृतिक पुनरुत्थान की शुरुआत बाईस जनवरी को प्रभु श्री राम जी के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से यहाँ पर हुई है। और अब भारत को कोई रोक नहीं सकता। हम ग्यारहवीं अर्थव्यवस्था से पांचवी अर्थव्यवस्था बने हैं, जल्दी ही तीसरी अर्थव्यवस्था हम बनेंगे और आने वाले पांच साल प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेंगे। दुनिया में भारत की अर्थव्यवस्था जिस मजबूती से आगे जा रही है, मैं तो कहना चाहता हूं, मेरे सामने जो युवा पीढ़ी बैठी है, यही युवा पीढ़ी भारत को दुनिया का सिरमौर बनाएगी और उसके लिए 10 साल रुकने की जरूरत नहीं है। अगले 5 साल में ये ट्रांसफॉर्मेशन हम देखेंगे। और मैं इस बात को मानता हूं कि जो बात बाबूजी आपने कही, अगर देश बनाना है, अगर राष्ट्र बनाना है, तो राष्ट्र बनता है शिक्षा से, राष्ट्र बनता है एजुकेशन से, राष्ट्र बनता है स्किलिंग से, राष्ट्र बनता है मानव संसाधन तैयार करने से। केवल पॉपुलेशन होकर नहीं चलता, केवल जनसंख्या के भरोसे कोई देश महान नहीं होता। जब जनसंख्या को हम मानव संसाधन में परिवर्तित करते हैं, जब जनसंख्या को ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट करते हैं, तभी देश आगे बढ़ता है। और आज हम देख सकते हैं हमारी केवल जनसंख्या नहीं है, वो मानव संसाधन में परिवर्तित हो रही है। जिस प्रकार के स्किल हम लोग देख रहे हैं, जो एक स्टार्टअप की इकोसिस्टम हम लोग देख रहे हैं, आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जमाने में हम लोग जिस प्रकार से डिजिटल इस प्रकार की इकोसिस्टम तैयार कर पा रहे हैं, मेरा विश्वास है अब हमें कोई रोक नहीं सकता। भारत की यात्रा ये शुरू हो गई है, लेकिन इस यात्रा में आगे बढ़ते हुए हमारे इतिहास को हमें याद रखना होगा। क्यों हम गुलामी में गए, किस प्रकार से हमारा बर्ताव था कि जो हमें गुलामी में ले गया, इस चीज को भी हमें याद रखना होगा। और एक भेदभाव रहित इस प्रकार की समाज रचना हमको तैयार करनी होगी। एक ऐसी समाज रचना जिसमें कोई बड़ा नहीं है, कोई छोटा नहीं है, कोई जात नहीं है, कोई पात नहीं है, किसी को भाषा के आधार पर, किसी को जात के आधार पर डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाता। इस प्रकार की व्यवस्था अगर खड़ी करेंगे तो भारत को कोई रोक नहीं पाएगा और उसी ओर भारत अग्रसर है। और इसीलिए इतिहास से सीखकर वर्तमान में हम लोग अपने पौरुष के आधार पर अपने भविष्य का निर्माण करें, यही आज का संदेश है। और यही संदेश हमारे पंडित जी ने, हमारे बाबूजी ने अपने किताब के माध्यम से हम सबके सामने लाया है। मैं फिर एक बार आज के इस मौके पर बाबूजी आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं। और मुझे बहुत विश्वास है कि बाबूजी की ये जो इतिहास की प्यास है ये कभी बुझने वाली नहीं है। मैं तो इंतजार कर रहा हूं साल भर में एक और नई किताब आएगी, इतिहास का संशोधन होगा और यह जरूरी भी है। दोस्तों, हमने इतिहास या तो मुगलों के नजरों से देखा है या अंग्रेजों के नजरों से देखा है।
हमारे जो रियल हीरोज हैं, जिनको हमने रेवियर करना चाहिए, ऐसे हीरोज को हमने हमेशा नजरअंदाज किया, लेकिन आज हमारे जो असली हीरोज हैं उनको हमारे इतिहास में स्थान मिल रहा है। और बाबूजी, आप जैसे जो संशोधक हैं, ये जितना काम करेंगे उतना हमारा स्वर्णिम इतिहास हमारे सामने आएगा। हमारा चोल साम्राज्य जो एक हजार साल तक पूरी दुनिया का सबसे बड़ा कंटिन्यूअस साम्राज्य है, उसका इतिहास हमने नहीं पढ़ा, लेकिन 400 साल जिन मुगलों ने हमारे ऊपर अत्याचार किया उनका ही इतिहास हम सालों तक पढ़ते रहे। अब ऐसा इतिहास हम नहीं पढ़ेंगे, हमारे भारत का जो असली इतिहास है वो हम पढ़ेंगे और इसी उस इतिहास को हम तक पहुंचाने का काम आप जैसे लोग यहाँ पर करेंगे। इसलिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ और इस अच्छे कार्य के लिए आपने मुझे यहाँ निमंत्रित किया, इसलिए आपका आभार व्यक्त करते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।